नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरो के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर CBSE ने घोशित किया बारवी के परिच्छा का परिनाम पटना हाइकोट ने सभी DM और AAI को दिया नर्दिश 26 और प्रखंडों में स्टेडियम नर्मान की मिली स्विकृती सुसान सिंग राजपूत को याद कर भावुक हुए चिराग पासवान किसस्वी जैश्वाल ने लगा दिया इतिहास का सबसे तेज अर्थसतक इसके साथ ही परते हैं शाम तक की बड़ी ख़बरों के और विस्तार से CBSE ने घोशद किया बारवी के परिच्छा का परिणाम किंद्रे माथे में सक्षा बोर्ड के और से कक्षा बारवी के बोर्ड परिच्छा का रिजल्ट आज घोशद कर दिया गया है ऐसे में विद्यार्थी अपना रिजल्ट CBSC के आधिकारिक वेफसाइट results.cbsc.nic.in या cbscresults.nic.in पर जाकर देख सकते हैं बतादे कि रिजल्ट जारी किये जाने के बाद यह जानकारी मिली है कि इस परिच्छा में कुल 87.33% विद्यार्थी उत्तिन रहे हैं वहें इस साथ लर्कियों ने 96.8% स्तफलता के साथ लर्कों को मादी है हाला कि बोर्ड की उर से अस्वस्तकार प्रतिशपरदा से छात्रों को बचाने के लिए प्रथम दुईते और तृते पुरुषकार नहीं दिया चाएगा उन्हें केवल मेरिट सर्टिफिकेट दिया जा राजभवन भीजा जाएगा और इससे जुरी सभी अपचारी ताइम पूरी कर ली जाएंगे आपकी जानकारी के बता दे किस परिनियम पर राजभवन के द्वारा मुहर तभी लगाए जाएगे जब वह बिहार उच्थर सक्षा परिसर से राय विचार विमश करेंगे और रिसर्च पेपर के अंकों के फॉर्मुले को सख्त और पारदर्शी बनाये गया है। मालमोग इसको लेकर अगर उचसतर ये समीती के द्वारा अनुसंसा की जाती है तो उनके कारेकाल को पांच साल के लिए और बढ़ाया जा सकता है। इंडिया को नर्देश दिया गया है कि राजे में जितने भी हवाई पटियां पुणानी, हवाई अड़े और सिवल एंक्लेव हैं, उन सब के भूमी को अतिक्रमन मुक्त करवाया जाए और इसके साथ ही या भी सुनुश्चित किया जाए कि आने वाले समय में भी सरकार को लेना है ना की हाई कोट को करने में चूख हो गई है, आपके जानकारी के लिए बता दे कि आयोग के द्वारा यह कहा गया है कि नियमों के मुताबिक FPPPCA तभी चार्ज किया जा सकता है जब प्रती यूनिट रासी 10 पैसे प्रती यूनिट प्रतीमा से अधिक हो ऐसे में अगर यह नियम लागू किया जाता है तो यह उचित नहीं होगा 26 प्रकंडों में स्टेडियम नर्मान की मिले स्विकृती बीते दिन गुरुवार को भवर नर्मान विवाग के सभागार में कला संस्ट्रिती एवं यूव विवाग की विवन योजनाओं को लेकर समिक्षा बैठक की बता दे कि बीते दिन हुए इस बैठक में राजे के औ और साथी अब 26 और प्रकंडों में स्टेडियम के नर्मान की स्विकृती दे दी गई है यानि कि अब पूरे राचे में 365 प्रकंडों में स्टेडियम के नर्मान को लेकर स्विकृती पानी के लिए प्रक्रियाच चल रही है मालूम हो कि बनाय जा रहा है इन स्टेडियम में पीची सी प्लैटफॉर्म सोचाले चेंचिंग रूम पवेरियन भवंचे से सवी तरह की शुविधाय मौजूद होंगी। क्योंकि ब्याज के अधिक होने के कारण विध्यारते रिंद चुकता नहीं कर रहे है जिस वज़ा से बैंकों को बकाया बढ़ता जारा है और अब यह बकाया बढ़कर 297 करोर रुपए हो चुका है वहीं दूसरी तरफ चातरों का कहना है कि जितने ब्याज जाधा है उसकी भ पद खाली है जिसको देखते वे बिहार सरकार के द्वारा यह फैसला लिया गया है वहीं इस फैसले के बाद इस वर्ष प्रमोसन से बिप्रिस में 65 अधिकारियों के आयस बनने की संभावना जताई गई है मालूम हो कि फिलाल राजे में आयस के कुल स्विक्रित पर 369 है ज इसमें से 33 सदिकारी केंद्रे प्रतिनुक्ति पढ़ है याने कि बिहार में जो भी काम होड़ा है वह 215 आयस सदिकारी के सहारे होड़ा है पांच जिलों के डीपी यों को लापरवाही बरतने के लिए मिला नोटिस राजे के कई ऐसे जिले हैं जहांके सरकारी स्कूरों के बच्चों को देने के लिए सत प्रतिशत किताबे भेजी जा चुकी है लेकिन इसके बावजूद भी अब तक बच्चों को किताबे नहीं बाटी गई हैं हाला कि बीते दिन गुरुवार तक राजे के 89.972 फीस दी विद्यार्धियों को पुस्तके बाटी जा चुकी है ले अब तक बच्चों के बीच किताबों को वितरुत क्यों नहीं किया गया इसका जवाब राजे काड़े आले को दिया जाए आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जिन पांच जिलों के डीपीयों को कारण बताओ नोटस जारी किया गया है उनमें दर्भंगा भागलपूर पतना के बीच पैसेंजर जहाज चलाने के तयारी की जा रही बतादी के शुरवा 40 साल बात की जा रही मालुम हो किसके लिए भारतिय अंतर देश जलमार प्राधिकरन से नोसी मांगा गया है अगर नोसी मिल जाता है तो जहाज की शुरवा जून के अंतिम सब्सक्रा में हो बता दे कि परेटर निगम के M.D. नंद किशोर के दोरा दी गई जानकारी के नुसार राज्य सरकार की तरफ से परेटकों की सुधा के लिए दो रोरो वैसे जहाज लानी की अनुमती मिल चुकी और फिलाल भारती अंतरदेशे जलमार्क राधिकरन से जहाज लानी की बात चल है बता दे कैसी जानकारी मिली है कि अब इस साही लीची का स्वात देश के दूसरे राज्यों के लोगों को भी चखने का मौका मिलेगा दरसल बीतर दिन गुरुवार को मुझपर पुछ जंक्सन से वैशाली सूपर फास्ट और पवन एक्स्प्रेस से लीची की खेप को द दिनली और मुंबई भेजा गया है बता दे कैसा बताया जा रहा है कि जितनी भी लीची की खेप मुंबई और दिनली के लिए भेजी गई है वह सभी SLR से भेजी जा रही है लेकर लीची की खेप जंगसंदन प्रति दिन पहुँच रही है असी को देखते वे ऐसा नर्न ल बाबा की तस्वीर मालम हो कि इस तस्वीर को लेकर रमन का कहना है कि उन्होंने ये तस्वीर अपने टीम के साथ मिलकर पूरे च्छ दिनों में तयार की है सुसान सिंग राजपूत को याद कर भावुख हुए चुराग पासवान लोग जल सकती पाटी राम विलाज के राश्ट्री अध्यक चुराग पासवान के द्वारा मुख्य मंत्रे नितीश कमार के महराश्ट्र दौरे को लेकर उन पर तंच कस्तेवे बॉलिवूड अक्टर और बिहार के ला सुसान सिंग राजपूत को याद कर कहा गया है कि अब बॉलिवूड के मशूर अभिनेता सुशान सिंग राजपूत को न्याय क्यों नहीं मिला चिस तोरा सुसान सिंग राजपूत के साथ वगटना घटित हुई थी उस तोरा महराश्ट्रे के मुख्य मंत्रे उद्धर्फ ठाक नहीं थे उन्होंने कहा कि नितीश कमार अपने स और को कीरा कहा आज उसी से मक्य मंत्रे नितीश कमार भेट कर रहे हैं और विपक्षी एकता का बहाना करके उन्हीं लोगों के सरन में जार हैं जो बिहारीयों को पसंद नहीं करते जदियों ने महा सचीवो और सचीवो को सोपी नहीं जिम्यदारी 2024 में होने वाले लोग सभा और 2025 में होने वाले बिहार विधान सभा चुनाओं को लेकर जदियों की ओर से तयारियां शुरू कर दी गई है बता दे कि बीते दिन प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंग बाहा के द्वरा सभी पदादिकारियों की सूची जारी की गई है जिससे ही जानकारी निकल कर सामने आई है कि पार्टी के द्वरा चुनाओं को लेकर 149 महा सचीवों और 120 सचीवों को नई जिमेदारी सौपी गई है जिसके तहट इन सभी को प्रदेश मुख्याले प्रमंड लगा दिया है इतिहास का सबसे तेज अर्धस तक पिते दिन IPL 2023 के सोलवे सीजन में रास्थान रोल्स और कॉलकता नाइट राइडर्स के बीच मैच खेला गया इस दुरान कॉलकता नाइट राइडर्स के विरुध यशिश्वी जैसवाल ने मातर 13 गेंदो में अपना आर इतिहास का दूसरा सबसे महंगा पहला ओबर था इसके बाद दूसरे ओवर में हर्सत राना को भी इन्होंने नहीं छोड़ा और एक शांदार छक्का और चौका लगाया इसके बाद सार्दुल ठाकुर के तीसरे ओवर में तीन चौके लगाकर मातर 13 गेंदो में अपना अर इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रॉल 107.24 रूपे और डीजल 94 रूपे प्रती लीटर में मिल रहा है मुझे परपूर में पेट्रॉल 107.98 रूपे और डीजल 94 रूपे प्रती लीटर मिल रहा है वहीं पूर्णिया में पेट्रॉली कीमत 108.72 रूपे और ड 95.4 रुपे प्रती लीटर है भागलपूर में पिट्रोली कीमत 107.98 रुपे और डीजल कीमत 94.7 रुपे प्रती लीटर निर्धारित की गई है इसके साथ ही गया में पिट्रोली कीमत 108.31 रुपे और डीजल कीमत 95.64 रुपे प्रती लीटर है बता दी कि बिहार में पिट्रो एक सोनोग दो समलोग छेश्ट रुपे प्रती लीटर और डीजल चानवे दो समलोग दो तीन रुपे प्रती लीटर की दर्से मिल रहा है। आज के सवाल क्यों? आज का सवाल है आपके रुसाल स्टुडेंट क्रेट काइड के तहत बिहार के इच हात्रों को दिये जाने वाले लोन से उन्हें पढ़ाई में किती मदद मिलती है।